समस्कार दोस्तों एक बार पुर्णा स्वागते आपका आपके अपने यूटुब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे प्रदान मंत्री फसल भीमा आयोजना खरीद दो याज 24 के जो आविदन फाम बरे जारे हो आविदन फाम हम केसियों ओनलाइन करेंगे इसमें क्या दस्तावज लगेंगे संपूर्ण जानकार हम आपको आगे वीडियो में विस्तार पूर के स्टेप बाइ स्टेप देंगे तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चेनल पर नए तो हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें बिला इकन को प्रदानमंत्री फसल भीमा खरीद दोज़ाज 24 का आधिन कर सकते हैं यह वाले पॉर्टल पर आने के बाद में सिंपल से लोगिन वाले आप्शन पर क्लिक करना है और यहां पर आपका जो भी चैसी का युजर आईडी पासवर्ड है डिजिटल सेवा का वह युजर आईडी देकर लोगिन कर लोग है तो दोस्तों आप अपनी सीजिके ऑफिशल पोडल पर यानि के अपने डेश्बोर्ड पर आ जाओगे कुछ इस तरीके से आपको डेश्बोर्ड दीखेगा तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना है सिंपल से यहां पर सर्च बार पर आपको टाइ उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको पुना डेश्बोर्ड दीखेगा तो यहां पर आपको एप्लिकेशन पर क्लिक करना है एप्लिकेशन पर क्लिक करने के बाद में यहां पर सबसे पहले आपकी स्टेट का चेहन कर लेना है और यहां पर जो खरीब 2024 का पर आपका एप्लिकेशन फॉर्म रहेगा उसके बाद में लेकिन उसकी रिषिप्ट नहीं निकल रही है तो यह पर प्रेड़ईशन पर जाकर आप इसका अपना न पुनद रोडर कर सकते हैं और आप फ्रेस आवेदन कर रहें तो सिंपल से आपको application form पर क्लिक करना, जैसे आप application form पर क्लिक करोगे तो कुछ यस तरीके से आपको और प्रदान मंत्री फसल भीमा योजना दोजा 24 कुछ इस तरीके से दिखेगा उसके बाद में दोस्तों यहां पर सबसे पहले आपको आपकी बैंक की जानकरी देनी है और यह बैंक की जानकरी वही दे जो आपका आधार से यहां पर बैंक बैंक की जानकर यहां पर आपको देना है तो यहां पर बैंक से आपको आफ चेंड करकर अपको झिखेंड ना तो नो को सिलेक्ट करें लेकिन यह को सिलेक्ट करने के बाद में जो भी आपका बेंक का एपसी कोड यहां पर आपको देना है आपसी कोड देने के बाद में यहां पर दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है सिंपल से वेरिफाई पर क्लिक करोगे तो आपकी सारी जनकरी यहां पर semiD weekly यानि कि बेंक का नाम बेंक काई स्ट्रिट नाम जी ले का नाम बेंक ब्रांच का नाम यहां पर ऊजो हें वाटोमेटिक हो जाए उसके बाद में दोस्तों आपको कुछ निंग करना है सिम्पल से अकांटम सेa यहां सबसे पहले हैं यहां पर oh at g уже बी आपकी पास्बूब यो ना पर आपको देना है उसके बाद में उसके बाद में तो यानि के अधर और देकर वेरिफाई पर क्लिक करोगे उसके बाद में दोस्तों आपका जो आधार काड़ वेरिफाई हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना उसके बाद में relation टाइप में तो इसको आप सिंपल से क्लिक करना पीता का नाम देना चाहते हैं माता का पीता का या जिसका भी नाम देना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना उसके बाद में जो भी आप सिलेक्ट करोगे सन आप करोगे तो आपके पीता का नाप डाटर आप या वाइप आप या केर आप जो भी कर जैंडर के यहां पर पर पत्थाफ्टी का जेंडर नहीं आपका जेंडर करना करेंचर करलें के कि तरह यहां पर तो इसमाल किसान तो चोटे किसाने तो इसमाल को सिलेक्ट करें में तो इसको और अधिक बड़े किसाen तो अदर कशन ने काई जो भी उसका चेिन करूए जेसे आफ सिक्षान कर लोगे उसके बाद में शिदेंसिलएड्रेस में आपका इस्टेट और जीला ऐटोमेटिक ले लेगा यहाँ पर आपको तेशली का चैन करना है उसके बाद में आपके गाओ का नाम देना पीन देना आपका पूरा पता हैं पर है उसके बाद में आपका no-min की जानकर यहां दे और आप अमिल से सिलेक्ट करने के आपको सिंपल से सेवे और क्लीक और Please कर ने धोस्तों कुछ इस तहीं के से फार्मय एप्लिकेस्ट मत पूर्णा यहां पर यहां पर निए करन आप आप केippy Just here आपको श्राइब करनी से अटपके यहां ओसके बाद में आपका गाउओं कानाम यहां पर अबचेन करें तो जो भी आपकी जानकर या आपकी पाउती सीर्ण या जानकर यहां चैन कर लें नहीं है उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको तो मिक्स क्रॉप पे तो चेक बाक्स पे आपको खोड़ दे उसके बाद में क्रॉप में जैसे आप ग्रीन ग्रैम लोंग मक्का कपास यहां भट यानि की सोय बिन जो भी आपकी खेती में लगा जिसका वीमा करना चाहते जो जीस भी फसल का करना चाहते उसको चैन कर ला है उ उसके बाद में यहां पर आपका खस्रा नंबर देना है तो यहां पर सिंपल से आपको verify क्लिक करना है जो भी आपका खस्रा नंबर की भागा चाह, इसलिए आपका जो एक से अधिक व्यक्तियों के नाम है तो वह भी यहां पर पर सो जाएंगे उसके बाद में आपको जितनी जमीन में यानि की जितने एरिये में आपने जो फसल वोई है उस वाले option को आपको सिलेक्ट करना और सिंपल से आपको करना जैसे आप सब्मीट वाले option पर क्लिक करोगे तो कुछ समय लेगा और तो यहां पर आपको इंसुरेंस एरिया ओटोमेटीक ले लेगा जो भी आपने स्लेक्ट किया था वह यहां लेलेगा उसके बाद में somewhere यहां पर सो जाएगा में प्रीमियम रेट यहां पर दिखेगी उसके बाद मैं Parmenシaries यह निकि पुर mature को खुड़ार बुकुटन्य प्रघ्स को बुखतान करना है वह दिखेगा और ४्रइन्स यहां पर कुंप되는 यहां पर आपको कुछ इस तरीके से हो जाएगे यहां पर insurance amount भी रहेगा कितना insurance आपको मिलेगा वह भी दिखेगा प्रीमियम कितनी बढ़नी वह भी दीखेगा और टोटल प्रीमियम भी यहां पर दीखेगा उसके बाद में application और उस्तिका वो इसके न करकर upload करें, sewing certificate येधी आपके पास है, तो दे आनेता इसको छोड़ दे, और ये certificate, tenant certificate येधी आपके पास है, तो दे आनेता इसको भी आप छोड़ दे, उसके बाद में यहाँ पर आपके जो डोक्यूमेन वो upload हो जाएंगे, है उसके बाद में आफको प्रीव vas藏 पर क्लिक करना है उसके बाद में आपको सब्मिट का अप्शन करना हो भी तक क्लिक करें जैसे में अपको सब्मिट वाले प्र बिखेगा फर्मर सेर दिखेगा टोटल एरिया दिखेगा ब्रांच नेम दिखेगा उसके बाद में क्रॉप का नाम दीखेगा और सिंपल से आपको मेक पेमेंट वाले अप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके जो भी चेटी का आईडी पासवर्ड है वह यानि की डिव आपका CSE का transaction password है वो देकर आपको जो अपना इसका payment बुकतान कर ले payment बुकतान जैसे आप कर लोगी उसके बाद में आपको एक रसीद जनरेट होगी वो रसीद यानि की insurance की policy रहेगी वो policy आप print अकरकर अपने पास सुरक्सित रख ले यदि आपकी खेती में किसी तरह का कोई नुकसान होता है तो उस इस्तति में दोस्तों आप जो insurance है यह claim कर सकते हैं और insurance की राशी जो है दोस्तों आप पा सकते हैं हम आपकी सायता करने की पुरिकोसिस करेंगे और यदि आप हमारे चैनल पर नहीं तो हमारे चैनल को अधिक सब्सक्राइब करना share करना लाइक करना और हमें support करना तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते अगले वीडियो में कुछ नहीं के साथ तब तक के लिए जाइन वंदे मात्रम